So hey guys, welcome back to the E R great YouTube channel. आज है मेरे पास TTP223 का एक Touch sensor Module. इस Touch sensor Module को कैसे Use करते हैं और कैसे इसका कनेक्शन करते हैं, क्या-क्या फंक्शंस इसमें दिया हुआ होता है, वो सारी चीज़ें मैं डिटेल में बात करूंगा और प्रैक्टिकल करके भी इस वीडियो में दिखाऊंगा। गाइज, यह सेंसर मॉड्यूल आप कहीं भी Use कर सकते हो, कोई सा भी सर्किट बनाने में, जहां पे आपको टच करके उस एलईडी को, उस सर्किट को ऑन करना है, ऑफ करना है, या तो फिर टच के क्लोज में उंगली रखोगे तब ऑन होगा, या तो फिर अलग-अलग फंक्शंस जो भी इस मॉड्यूल पे दिया हुआ है वो अभी हम देखेंगे, वो सारे फंक्शंस Use कर सकते हो। देखिए, इस सेंसर मॉड्यूल पे तीन पिन्स हैं, एक है ग्राउंड का, दूसरा है इनपुट या आउटपुट का और तीसरा है वीसीसी का। गाइज, इसमें एक यहाँ पे गैप दिया हुआ है जहाँ पे कुछ भी सोल्डर्ड नहीं है, वहां पे हम जीरो पीएफ से लेकर पचास पीएफ तक के कैपेसिटर वैल्यू को सोल्डर करके इसके सेंसिटिविटी को हम कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये आईसी लगी हुई है TTP223 वाला और यहाँ पे एक एलईडी लगी हुई है जो हमारा आउटपुट जाएगा। और इसमें दो पिन्स है यहाँ पे देख सकते हो सोल्डर करने के, यहाँ पर शॉर्ट करने के गैप जगह, एक यहाँ पे सोल्डर करने का ये है और दूसरा सोल्डर करने का यहाँ पे पॉइंट बी है। ये पॉइंट में सोल्डर करोगे तो अलग फंक्शन में काम करेगा, बी पॉइंट पे सोल्डर करने पे अलग फंक्शन में काम करेगा, या तो फिर पॉइंट ए और पॉइंट बी दोनों जगह पे सोल्डर करने पे अलग आउटपुट आएगा। आइए अब मैं Use करके दिखाता हूँ। इस मॉड्यूल को 2.2 वोल्ट से 5 वोल्ट डीसी का इनपुट पावर सप्लाई देना होता है, जिसमें से पावर सप्लाई देने के लिए मैं Use कर रहा हूं एक लिथियम आयन का बैटरी, और यह 3.7 वोल्ट का हमारा आउटपुट दे देगा, जिसमें से इसका जो नेगेटिव पावर सप्लाई का वायर है वो मैं जी एन डी ग्राउंड से कनेक्ट कर दे रहा हूं। यहाँ पे डायरेक्ट ऐसे ही आप सोल्डर कर लेना, जैसे आपको करना है कर लेना। और पॉजिटिव को मैं यहाँ पे लगाता हूँ तो देखिए अभी कुछ नहीं हो रहा है, लेकिन जब मैं सेंसर के तरफ लेके जाऊंगा उंगली, तब यहाँ पे ये एलईडी ग्लो हो रही है। ध्यान देना, अब पावर सप्लाई के वायर को कनेक्ट किया, अब कुछ भी नहीं हो रहा है, लेकिन उंगली में सेंसर के पास लेके जाता हूं तो ये एलईडी ऑन हो जा रही है, फिर हटा रहा हूं तो ये ऑफ हो जा रही है। अब चलिए, ये हो गया पहला पॉइंट। दूसरे पॉइंट में हम देखते हैं पॉइंट ए को सोल्डर करके। इस पॉइंट ए को मैंने कनेक्ट कर दिया, आपस में शॉर्ट कर दिया, और अब देखिए क्या होता है। मैं पॉजिटिव वायर को इसमें कनेक्ट करता हूं तो ये एलईडी ग्लो हो रही है अभी पावर सप्लाई कनेक्ट करने पे, लेकिन जब मैं उंगली सामने लाऊंगा तो ये ऑफ हो जा रही है। मतलब कि जस्ट उसका अपोजिट, जो हमारा पहले में हो रहा था बिना शॉर्ट किए हुए, उसका अपोजिट में हो रहा है। देखिए उंगली मैं सामने लाता हूं तो ये ऑफ हो जा रही है एलईडी, और ये on, off, on, off, on, off, on.
ये हो गया हमारा दूसरा। अब तीसरा पॉइंट के लिए पॉइंट जो बी दिया हुआ है उसको भी मैं शॉर्ट कर देता हूं यहाँ पे। पॉइंट ए पॉइंट बी दोनों सोल्डर करने के बाद मैं पावर सप्लाई को फिर से कनेक्ट करता हूं तो देखिए ये एलईडी ऑटोमेटिकली ऑन है, लेकिन जब मैं उंगली नज़दीक लाता हूं तो ये ऑफ हो जाता है, फिर ऑन, फिर ऑफ, ऑन, ऑफ, और ये साइकिल चलता रहेगा। अभी क्या हुआ कि मैंने पावर सप्लाई दिया तो एलईडी हमारा एक्टिव स्टेट में चला गया था। जब मैं सेंसर के करीब में लाया तो ऑफ हो गया, यानी कि शुरू में हमारा ऑन हुआ था। अब चलिए ये देखिए यहाँ पे on off on off on off, ये टॉगल वाला बड़ा मस्त सा फंक्शन है। स्विच के पर्पस में आप यूज कर सकते हो, कोई सा भी सर्किट बना रहे हैं ना हम, तो ये स्विच के पर्पस में यूज कर सकते हो। अभी मैं आप सभी को रिले में कनेक्ट करके दिखाऊंगा, रिले में कोई सा भी एक लोड कनेक्ट कर दूंगा। ये देखिए ये हो गया। अब क्या है कि पॉइंट ए को खोल देने के बाद क्या हमारा फंक्शन शो करता है उसे भी देख लेते हैं। पॉइंट यहाँ पर बी में तो ऑलरेडी सोल्डर्ड है और पॉइंट ये खुल गया। पॉइंट ए को खोलने के बाद क्या दिखा रहा है चलिए देखते हैं। ये मैंने पावर सप्लाई के वायर को कनेक्ट किया तो एलईडी अभी हमारी ग्लो नहीं हुई है। अब मैं उंगली को नज़दीक लेके जाता हूं तब ये ऑन होता है, यानी कि पावर सप्लाई जब हमारा मिलेगा तब यह एक्टिव स्टेट में नहीं रहेगा, ये ऑफ स्टेट में रहेगा जब हम पॉइंट ए को खोल देंगे तो। देखिए जब उंगली लेके जाऊंगा तब यहाँ पे ऑन ऑफ हो रहा है और इस तरह से यह हमारा ऑन ऑफ Touch sensor काम कर रहा है। और इस तरह से आप यूज में ले सकते हो इस सर्किट को। डायरेक्ट इसके सिग्नल वाले पिन पे मैंने एक एलईडी को कनेक्ट किया है और अब देखिए इस एलईडी को भी ग्लो कुछ इस तरह से यह एलईडी करा दे रहा है। ये बढ़िया काम कर रहा है। इनपुट आउटपुट देख सकते हो, ये दोनों साथ साथ में काम कर रहा है। इसके सेंसिटिविटी रेंज को चेंज करने के लिए यहाँ पे पीएफ के वैल्यू को चेंज करना होगा, यहाँ पे सोलर करना होगा। जीरो से आपको 50 पीएफ के कैपेसिटर को लगाना होगा।
इसी मॉड्यूल का कनेक्शन मैंने एक रिले में किया हुआ है ट्रांजिस्टर के साथ में, और इस रिले को स्विच बनाया हूँ इस 100 वाट के टंगस्टन बल्ब का। देखिए अभी यह कैसे काम करेगा। जैसे ही मैं यहाँ पे लेके जाता हूँ ये जल जाता है और लेके जाता हूँ ये बंद हो जाता है। देखिए बहुत ही बढ़िया यह काम कर रहा है यह सेंसर मॉड्यूल। आप भी बना सकते हो एक सर्किट और बहुत ही बढ़िया आप किसी अलग भी प्रोजेक्ट में इसे यूज में ले सकते हो। आई होप ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दो और इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। थैंक यू गाइज इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, keep watching more videos on your great YouTube channel. यहाँ पर ये जो सर्किट है ये रिले का और इस मॉड्यूल का इसके पावर से सेपरेट है। यहाँ पर केवल सीरीज में यूज हो रहा है स्विच के रूप में यह रिले, बाकी ये तो 3.7 वोल्ट की बैटरी से चला रहा हूँ मैं इसे, और इस रिले को ऑपरेट करने के लिए 5 वोल्ट का पावर सप्लाई मैंने दिया हुआ है यहाँ से।